देश भर में शोक की लहर दौड़ गई है, क्योंकि भारत के दिग्गज उद्योगपति ratan tata का बुधवार शाम निधन हो गया। उन्होंने मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अंतिम सांस ली। छियासी वर्षीय ratan tata पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहे थे और बुधवार शाम उनकी तबीयत अचानक ज्यादा बिगड़ गई। कुछ घंटों बाद उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। ratan tata का जाना देश के लिए एक बड़ी क्षति है। उनके योगदान को देश कभी नहीं भूलेगा, क्योंकि उन्होंने देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और एक से बढ़कर एक योगदान दिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21वें आसियान भारत और 19वें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए लाओस की दो दिवसीय यात्रा पर रवाना हुए। रवाना होने से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने गुरुवार को विश्वास जताया कि आसियान भारत और पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलनों में भाग लेने के लिए लाओस की उनकी यात्रा आसियान देशों के साथ संबंधों को और गहरा करेगी। पीएम मोदी ने कहा कि भारत इस साल एक्ट ईस्ट नीति का दशक पूरा कर रहा है। मैं आसियान नेताओं के साथ हमारी व्यापक रणनीतिक साझेदारी में प्रगति की समीक्षा करूंगा और हमारे सहयोग की भविष्य की दिशा तय करूंगा। नई दिल्ली दिल्ली में मुख्यमंत्री आवास को लेकर बवाल मच गया है। आम आदमी पार्टी का आरोप है कि उपराज्यपाल के कहने पर पीडब्ल्यूडी ने मुख्यमंत्री आतिशी का सामान बाहर निकालकर आवास को सील कर दिया है। दिल्ली के सीएम ऑफिस सीएमओ की ओर से आरोप लगाया गया कि देश के इतिहास में पहली बार मुख्यमंत्री आवास खाली कराया गया। बीजेपी के इशारे पर दिल्ली के उपराज्यपाल ने जबरन सीएम आतिशी का सामान मुख्यमंत्री के सरकारी आवास से बाहर निकाला। दिल्ली सीएम ऑफिस ने आरोप लगाया कि एलजी की तरफ से बीजेपी के किसी बड़े नेता को सीएम आवास आवंटित करने की तैयारी चल रही है। आज पूरे विश्व में मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता के लिए विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जा रहा है। इस दिन का उद्देश्य मानसिक स्वास्थ्य से जुड़े मुद्दों के प्रति जागरूकता फैलाना और मानसिक स्वास्थ्य के महत्व पर जोर देना है। मानसिक स्वास्थ्य शारीरिक स्वास्थ्य जितना ही महत्वपूर्ण है, लेकिन इसके प्रति जागरूकता की कमी और समाज में इससे जुड़े कलंक के कारण कई लोग समय पर मदद नहीं ले पाते। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं दुनिया भर में बढ़ रही हैं। इस वर्ष का मुख्य संदेश है कि मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं को नजरअंदाज न करें और जरूरत पड़ने पर पेशेवर सहायता लें। पंजाब के कृषि मंत्री गुरमीत सिंह खुड्डियां ने बुधवार को भारतीय किसान यूनियन एकता उग्राहां के साथ चंडीगढ़ में बैठक की। इस दौरान यूनियन ने कृषि नीति में शामिल करने के लिए अपने 25 सुझाव दिए। साथ ही पंजाब सरकार से कहा कि तीन महीने में कृषि नीति लागू की जानी चाहिए, नहीं तो वह आगे आंदोलन का ऐलान करेंगे। इसमें चंडीगढ़ में दोबारा पक्का मोर्चा लगाने का फैसला भी लिया जा सकता है। साथ ही यूनियन ने 6 नवंबर को सभी जिलों में प्रदर्शन करने का फैसला लिया है।
ओडिशा कर्मचारी चयन आयोग ने लीव ट्रेनिंग रिजर्व टीचर पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की है। इस भर्ती अभियान के माध्यम से स्कूल और मास शिक्षा विभाग ओडिशा के तहत सरकारी माध्यमिक विद्यालयों में 6025 एलटीआर शिक्षकों के पदों को भरा जाएगा। उम्मीदवार ओएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट ossc.gov.in पर जाकर भर्ती से जुड़ा सांकेतिक विज्ञापन देख सकते हैं। आवेदन करने हेतु अभ्यर्थियों की आयु 1 जनवरी 2024 को 21 वर्ष से कम और 38 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़ा वर्ग, महिलाओं, दिव्यांगजनों और भूतपूर्व सैनिकों को प्रचलित नियमों के अनुसार सामान्य आयु सीमा में छूट दी जाएगी। पुरी-नई दिल्ली पुरुषोत्तम एक्सप्रेस में विस्फोटक के साथ आतंकियों के सफर करने की सूचना से हड़कंप मच गया। रेलवे अधिकारी अलर्ट हो गए। इस गाड़ी को टुंडला रेलवे स्टेशन पर रोक दिया गया। इसके बाद सर्च ऑपरेशन चलाया गया। तीन घंटे तक ट्रेन के पहिए थमे रहे, लेकिन हाथ कुछ भी नहीं लगा। जांच में पता चला कि एक से मिली ये जानकारी झूठी निकली। रेलवे अधिकारियों को गुरुवार सुबह विस्फोटक के साथ यात्रा कर रहे कुछ संदिग्ध आतंकवादियों के बारे में एक से जानकारी मिली। इसके बाद रेलवे अधिकारी सतर्क हो गए। गुरुवार तड़के उत्तर प्रदेश के टूंडला रेलवे स्टेशन पर पुरी-नई दिल्ली पुरुषोत्तम एक्सप्रेस को तीन घंटे से अधिक समय तक रोक दिया गया। वृंदावन के संत प्रेमानंद द्वारा राधा कुंड में लोगों को नोट बांटने के मामले में श्री कृष्ण जन्मभूमि मुक्ति निर्माण ट्रस्ट के अध्यक्ष आशुतोष पांडे ने डीएम से शिकायत की है। उन्होंने संत पर आरोप लगाया है कि भीड़ जुटाने के लिए उन्होंने लोगों को रुपए बांटे हैं। हालांकि उनके अनुयायियों का कहना है कि उन्होंने साधु संतों को दक्षिणा दी थी। भीड़ जुटाने के लिए पैसे बांटने की बात पूरी तरह गलत है। शिकायती पत्र में कहा कि संत प्रेमानंद बिना प्रशासनिक अनुमति के सड़कों पर भीड़ लेकर चलते हैं। इससे यातायात प्रभावित होता है और जाम लग जाता है। दमोह जिले के सगोनी वन परिक्षेत्र अंतर्गत एक बार फिर तेंदुए का मूवमेंट हुआ है। यहां तेंदुआ दिखने के बाद वन विभाग ने ग्रामीणों को उस ओर न जाने की मुनादी कराते हुए सतर्क रहने की सलाह दी है। हालांकि अभी पुष्टि नहीं हो पाई कि तेंदुआ गया कहां है। बुधवार को सागोनी वन परिक्षेत्र अधिकारी अखिलेश चौरसिया के निर्देश पर वन कर्मियों ने कोटवार के माध्यम से मुनादी कराई कि जिलहरी, गुदरी और आसपास के गांव में एक जंगली जानवर देखा गया है, इसलिए आप लोग सतर्क रहे और वन विभाग को सूचना देते रहें। Greater Noida Greater Noida West में बढ़ते बिजली लोड के कारण होने वाली कटौती से निवासियों को राहत मिलेगी। नोएडा पावर कंपनी लिमिटेड के सेक्टर एक में नवनिर्मित तैंतीस बटा ग्यारह केवी बिजली सब स्टेशन का बुधवार को शुभारंभ हो गया। इसके सब स्टेशन से टेक जोन चार सेक्टर एक व बिसरख गांव के आसपास के कमर्शियल उपभोक्ताओं को बिजली आपूर्ति होगी। कंपनी के वरिष्ठ उपाध्यक्ष ऑपरेशन सारनाथ गांगुली ने बताया कि सब स्टेशन में साढ़े बारह एमवीए के ट्रांसफार्मर लगाए गए हैं। इसमें एक फीडर 220 केवी जलपुरा सब स्टेशन से और एक फीडर 400 केवी सेक्टर 123 नोएडा से जोड़ा गया है।